हाय, कैसे हैं आप? तो स्मार्ट हाउसवाइफ कैसे बने वाले वीडियो को आपने बहुत पसंद किया और उसके लिए बहुत बहुत थैंक्स। साथ ही आपने ना उसमें बहुत ढेर सारे कमेंट्स किए कि मैं आपके लिए एक ऐसा वीडियो डिटेल्ड बनाऊं जिसमें कि मैं कुछ ऐसे ऑप्शन शेयर करूं जिनको कि हम घर पर रहते हुए अपने घर और फैमिली की रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को निभाते हुए साइड बाय साइड परस्यू कर सके अपनी पर्सनल ग्रोथ के लिए, खुद को प्रोफेशनली एक्टिव रखने के लिए। तो मुझे ना आप सबके कमेंट्स पढ़कर बहुत अच्छा लगा, क्योंकि मुझे लगा कि ये जो मेरी छोटी सी यूट्यूब फैमिली है ना, इसमें मुझे इतनी सारी ऐसी फ्रेंड्स मिल गई हैं जो मेरी ही तरह अपनी पर्सनल ग्रोथ की जर्नी पे हैं। क्योंकि ये घर और परिवार की रिस्पॉन्सिबिलिटी के साथ जब हम प्रोफेशनली एक्टिव होने का भी डिसीजन लेते हैं ना, तो उसके लिए बहुत गट्स और बहुत करेज की ज़रूरत होती है। तो इसीलिए आपने जो ये करेज का स्टेप उठाया है ना पहला, इस वीडियो पे क्लिक कर कर कि कैसे आप खुद को प्रोफेशनली एक्टिव रख सकते हैं घर पर रहते हुए अपनी सारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को निभाते हुए, उसके लिए बहुत बहुत कॉन्ग्रेचुलेशंस। प्रोफेशनली एक्टिव होने के पीछे ना सिर्फ ये रीज़न नहीं होता कि उससे हम बहुत सारा पैसा कमा सकते हैं, बल्कि इससे हमारी सेल्फ एस्टीम और हमारा कॉन्फिडेंस लेवल भी बढ़ता है, हमारी ना अपनी नज़रों में वैल्यू बढ़ जाती है। और फिर ये जो हम ओवर थिंकिंग, नेगेटिव थिंकिंग, इन सब से बचने की कोशिश करते हैं ना, इन सब से हम अपने आप बच जाते हैं, क्योंकि हमारा ध्यान ही नहीं जाता कि किसने हमें क्या बोल दिया, किसने हमारे बारे में क्या सोचा होगा, हमारा उस पर फोकस नहीं रहता, क्योंकि हमारा फोकस जो है ना वो पूरा का पूरा चला जाता है उससे भी बहुत ज़्यादा बड़े हायर पर्पज़ की तरफ। तो आज के वीडियो में मैं आपके साथ कुछ work from home option share करने वाली हूँ, आइडिया शेयर करने वाली हूँ, लेकिन उनको शेयर करने से पहले मैं आपके साथ शेयर करूँगी कुछ स्टेप्स जिनको फॉलो करना ना बहुत ज़रूरी होता है जब हम अपनी इस जर्नी को, प्रोफेशनली एक्टिव होने वाली जर्नी को घर से स्टार्ट करने लगते हैं। क्योंकि हम मोस्टली क्या गलती करते हैं कि हम ना सीधा सर्च करना शुरू कर देते हैं work from home jobs, work work from home opportunity, part time jobs for housewives, और उसकी वजह से क्या होता है कि हम कई गलतियां कर बैठते हैं, कई गलत कंपनीज में एनरोल कर लेते हैं खुद को, कई बार फाइनेंशियल लॉस भी हो जाता है उसकी वजह से। तो ये स्टेप्स ना हमको माइंड में रखने हैं। उसके बाद जो हमारे ऑप्शंस हैं, जो भी आइडियाज़ मैं डिस्कस करूंगी, उसमें से आप चूज़ कर सकते हो अगर आप कुछ करना चाहते हो तो। अदरवाइज इससे ना आपको एक फ्रेमवर्क मिल जाएगा, आपको एक आइडिया लग जाएगा कि कैसे आप घर से भी प्रोफेशनली एक्टिव हो सकते हो अपनी पसंद के प्रोफेशन को चूज़ करके। और वीडियो शुरू करने से पहले इनकेस आपने मेरी ये शक्ल आज पहली बार देखी है ना, तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल पे क्लिक ज़रूर कर देना। मैं इस चैनल पे ना ऐसे ही वीडियोस अपलोड करती हूँ जो हमारी quality of life को इम्प्रूव करके हमें हमारे higher self से कनेक्ट कराने में सपोर्ट करते हैं। So without any further delay let's begin. तो सबसे पहले तो ना अगर आप घर से प्रोफेशनली एक्टिव होना चाहते हो तो पहले आपको थोड़ा सा सेल्फ एनालिसिस में जाना है। आपको ये डिसाइड करना है कि अगर आप प्रोफेशनली एक्टिव होना चाहते हो तो आप बिजनेस करने में इंटरेस्टेड हो कि जॉब करने में इंटरेस्टेड हो, आप कितना टाइम डिवोट कर सकते हो उसके लिए। क्योंकि हो सकता है कि आपके पास सिर्फ दो घंटे फ्री होते हो जिसमें आप चाहते हो एक्टिव होना, या फिर हो सकता है कि आपके पास पूरा दिन खाली होता है, फुल डे का भी अगर वर्क मिल जाता है, कोई ऐसी जॉब मिल जाती है कि आप फुल डे में उसको कर सको तो आप वो भी कर सकते हो। तो सबसे पहले तो आपको ये डिसाइड करना है कि आप कितना टाइम स्पेयर कर सकते हो। फिर आपको ये देखना है कि क्या आप कुछ मनी इन्वेस्ट कर सकते हो कि आप जीरो इन्वेस्टमेंट के ऑप्शंस के लिए जाना चाहते हो। आपकी क्या क्वालिफिकेशन है, आपका प्रीवियस वर्क एक्सपीरियंस क्या है, वो सब पहले आपको क्लियर टर्म्स में आइडेंटिफाई कर लेना है ताकि आप राइट प्रोफेशन की तरफ मूव ऑन कर सको। उसके बाद आपको राइट प्रोफेशन अपने लिए डिसाइड करना है। वो आप कैसे डिसाइड करोगे? दो तरीकों से। पहला तो ये कि आपको अगर कोई प्रीवियस वर्क एक्सपीरियंस नहीं है और आपको लगता है कि I don't qualify for any particular job, तो आप क्या करो कि अपनी जो हॉबी है, जो आपको करना बहुत अच्छा लगता है ना, उसको प्रोफेशन में कन्वर्ट कर दो। और ये मत सोचो किसी भी चीज़ को करते हुए कि नहीं ये छोटा काम है, इसको करते हुए कोई क्या सोचेगा कि इसको किस चीज़ की दिक्कत आ गई। किसी के पास इतना टाइम नहीं होता हमारे बारे में वो सोचे, और अगर वो सोच रहा है तो वो बिल्कुल वेला है। हम वेलों के बारे में सोचकर क्यों टेंशन लें, हमको अपनी ग्रोथ, अपनी जर्नी की तरफ फोकस करना है। और आपने देखा होगा कि आजकल तो आई I am pass out भी चाय बेचने का काम कर रहे हैं, तो इसका मतलब कोई भी किसी भी तरह का काम छोटा नहीं है। दूसरा आपको क्या करना है कि अगर आपको लगता है कि ऐसी कोई हॉबी नहीं है जिसको मैं प्रोफेशन में कन्वर्ट कर सकती हूँ, तो आपको ना कोई प्रोफेशन जो आपको अच्छा लगता हो कि ये काम मुझे बड़ा अच्छा लगता है। जैसे कि आपको डांसिंग आती नहीं है लेकिन आप डांस टीचर बनना चाहते हो, आपको वीडियोस रिकॉर्ड करने आते नहीं हैं लेकिन आप यूट्यूब पे अपना एक चैनल बनाना चाहते हो, तो फिर आपको क्या करना है कि आपने डिसाइड कर लिया कि कौन सी प्रोफाइल है, कौन सा प्रोफेशन है जो आपको अट्रैक्ट करता है, तो आपको फिर ये फाइंड आउट करना है कि उस प्रोफेशन को अपनाने के लिए ना आपको अपने अंदर कौन सी क्वालिटीज़ को डेवलप करना है, कौन से स्किल सीखने हैं, क्या नई क्वालिफिकेशंस आपको अपनी प्रोफाइल में ऐड करनी है। जब आप उन चीज़ों को सीख लोगे ना, तो इसका मतलब यह है कि आप उस प्रोफेशन को परस्यू करने के लिए ना खुद को प्रिपेयर कर रहे हो। यानी कि प्रोफेशनली एक्टिव होने के लिए ये नहीं होता कि हम एकदम से कोई जॉब शुरू कर दें। कभी कभार हमको थोड़ा सा स्टेप बैक करके ना थोड़ी सी तैयारी भी करनी पड़ती है ताकि हम ज़्यादा अच्छे से उसको परस्यू कर सकें। अब जब आपने डिसाइड कर लिया कि आप क्या करने वाले हो, और अगर अभी डिसाइड नहीं किया है तो थोड़ा सा और रुक जाओ, आगे मैं आपको कुछ work from home ideas भी बताने वाली हूँ। तो ये स्टेप भी बहुत इंपॉर्टेंट है। वो ये है कि अगर आपने डिसाइड कर लिया कि मुझे क्या करना है, तो आपको ना लोगों को बताना है कि I am available for this. जैसे कि आप कोई सर्विस प्रोवाइड करना चाहते हो या कोई बिजनेस स्टार्ट करना चाहते हो या कोई part time job स्टार्ट करना चाहते हो, तो आपको लोगों को बताना है कि आप ये काम करने वाले हो। जैसे कि अगर आप बिजनेस शुरू कर रहे हो, कोई चीज़ सेल करने वाले हो, तो आपको व्हाट्सएप ग्रुप्स में या ब्रॉडकास्ट लिस्ट बनाकर या व्हाट्सएप स्टेटस पे या सोशल मीडिया हैंडल्स पे इस बात को शेयर करना होगा कि आपने एक न्यू वेंचर स्टार्ट किया है घर से और आगे से आपको इस चीज़ के लिए कॉन्टैक्ट किया जाए। और इन केस आप जॉब ढूंढना चाहते हो, किसी तरह की सर्विस प्रोवाइड करना चाहते हो, तो उसके लिए आपको नौकरी डॉट कॉम, लिंक्डइन, इंडीड, इस तरह के जो भी जॉब पोर्टल्स हैं ना, जहाँ पर जॉब की वैकेंसीज अपलोड होती है, वहाँ पर अपना आपको प्रोफाइल क्रिएट करना है, अपना रिज्यूम अपलोड करना है और टाइम टू टाइम वहाँ पर जो प्रोफाइल आपने फाइनलाइज किया ना, जिसके लिए आप क्वालिफाई करते हो, वो जॉब्स जो है आपको सर्च करनी है। साथ ही अगर आप फ्रीलांसिंग करना चाहते हो, यानी कि आप जॉब नहीं करना चाहते, आप अटैच नहीं होना चाहते किसी पर्टिकुलर कंपनी के साथ, freelancing करना चाहते हो, यानी कि कोई भी कंपनी पर्टिकुलर सर्विस के लिए आपको कॉन्टैक्ट करे तो फॉर द टाइम बीइंग आप उनके लिए वो सर्विस रेंडर करोगे। उसके लिए भी आपको इन जॉब पोर्टल्स पे अपनी प्रोफाइल बनानी बहुत ज़रूरी होती है। साथ ही साथ फाइवर डॉट कॉम पे भी जाके आपको अपनी प्रोफाइल ज़रूर क्रिएट करनी चाहिए, ताकि जब भी वहाँ पे आपकी प्रोफाइल से मैचिंग वैकेंसीज अपलोड होना तो उसका नोटिफिकेशन आप तक आ जाए। और साथ ही साथ जो कंसल्टेंट्स होते हैं जो कि जॉब सीकर और कंपनीज को मिलाने का काम करते हैं, उनकी नज़रों में भी आपकी प्रोफाइल आ जाए कि ये एक पर्सन है जिसको जॉब की ज़रूरत है। तो कई बार क्या होता है, जो कंसल्टेंट्स होते हैं ना, वो हमारी प्रोफाइल्स को सेव करके रख लेते हैं और वो ही हमें टाइम टू टाइम कॉन्टैक्ट करते रहते हैं जितनी भी न्यू वैकेंसीज आती है हमारी प्रोफाइल से मैचिंग उसके लिए। तो आपको ज़रूरी बहुत है कि आप उनके ऊपर अपनी प्रोफाइल्स बनाओ और उनको ना टाइम टू टाइम अपडेट भी करते रहो। जब तक आपको अपनी प्रोफाइल से मैचिंग जॉब नहीं मिलती है ना, आपको अपनी प्रोफाइल को अपडेट करते रहना है ताकि गैप जो है जॉब ना मिलने तक का वो बहुत बड़ा ना हो जाए। तो आप कुछ ना कुछ सर्टिफिकेशन ऐड करते रहो, कोई ऑनलाइन कोर्सेज करते रहो, अपग्रेड करते रहो मतलब खुद को। तो ये तो कुछ ऐसे स्टेप थे जो कि ना सबको फॉलो करने ज़रूरी हैं। और अब अगर आप डिसाइड नहीं कर पाए हो कि मुझे क्या करना है, तो मैं कुछ आपके साथ आइडियाज़ शेयर करने वाली हूँ। आप चाहो तो इनमें से ही किसी आइडिया को परस्यू करके प्रोफेशनली एक्टिव हो सकते हो। तो सबसे पहला जो आइडिया है ना, वो है किड्स के अराउंड। अब आप जिनके छोटे बच्चे हैं ना, वो ये जानते होंगे कि आजकल क्या है कि बच्चों के प्रोडक्ट्स की जो मार्केट है ना, वो बहुत बड़ी हो गई है। और बच्चों के प्रोडक्ट्स की मार्केट बड़ी हो गई है, साथ ही साथ जो इनके फेवरेट कार्टून कैरेक्टर्स होते हैं ना, उनके प्रोडक्ट्स अगर आप देखो, छोटा भीम पॉपुलर हुआ तो उसकी पेंसिल भी है, इरेजर भी है, नोटबुक भी है, टी शर्ट्स भी है, सॉफ्ट टॉयज है, मतलब एवरीथिंग, कुछ भी आपको बच्चे का चाहिए ना, आपको छोटा भीम वाली वैरायटी में मिल जाएगा। अब ये जो कार्टून कैरेक्टर्स वाली चीज़ें हैं ना, अगर वो ओरिजिनल ब्रांड की हो तो वो बहुत ओवरली प्राइस्ड होती है, जो कि हर कोई अफोर्ड नहीं कर सकता। और इन केस ये कम रेट में मिलती है ना जब, तो वो बहुत ही लो क्वालिटी, बहुत चीप क्वालिटी की होती है, जो कि बच्चों के लिए अच्छी नहीं होती। तो आप ना इस मार्केट को देखो कि कैसे ग्रैब कर सकते हो। ये जो बच्चों के कार्टून कैरेक्टर्स वाली मार्केट है, तो अगर आप सॉफ्ट टॉयज़ बना सकते हो तो टेडी बियर, कैट, डॉग, ये बहुत पुराने हुए कार्टून कैरेक्टर्स को देखो कौन से आजकल पॉपुलर हैं, उनके सॉफ्ट टॉयज़ बना सकते हो। उनके अराउंड आप जो भी क्रिएट कर सकते हो ना, चाहे वो टी शर्ट्स प्रिंट हो, चाहे उन्हीं कैरेक्टर्स की एम्ब्रॉयडरी वाली बेड शीट्स हो, स्वेटर्स हो, कर्टेन्स हो, या फिर उनके मिनिएचर्स हो, जो भी आप उनके अराउंड चीज़ क्रिएट कर सकते हो ना, वो बनाकर आप अपने सर्कल में उसको प्रमोट कर सकते हो सोशल मीडिया के थ्रू। और इनकेस अगर आपको लगता है कि आप डायरेक्ट आप कस्टमर्स के साथ आपका कॉन्टैक्ट नहीं हो सकता, आपका इतना बड़ा सर्कल नहीं है, तो आप लोकल मार्केट में जाकर किसी गिफ्ट स्टोर वाले के साथ कॉन्ट्रैक्ट कर सकते हो कि आप जो भी चीज़ बनाओ आप उनके स्टोर पे सप्लाई करो और वो अपना प्रॉफिट मार्जिन रख कर आगे कस्टमर्स तक सेल कर लें। अदरवाइज आप ऑनलाइन स्टोर्स या फिर सोशल मीडिया के थ्रू तो उसको हमेशा सेल कर सकते हो। इसी तरीके से हम हेल्थ पे भी फोकस कर सकते हैं। अब हर कोई आजकल ना हेल्दी खाना चाहता है, लेकिन फिर भी जब हम बाहर जाते हैं और बच्चे ज़िद करते हैं तो हमें कुकीज़ भी लेने पड़ते हैं, हमें चिप्स भी लेने पड़ते हैं। तो आप क्या कर सकते हो कि आप ना हेल्दी स्नैक्स का काम जो है वो घर से शुरू कर सकते हो।
मतलब घर की फ्रेशली कुक्ड, अच्छे ऑयल में पकाई हुई, बिल्कुल ताज़ी वाली आप मट्ठियाँ या फिर स्नैक्स, चिप्स, घर की बनी हुई मिठाई या फिर घर के ही बने हुए फ्रेश एकदम केक, कुकीज़, ये सब आप घर से बना सकते हो। इसको या तो डायरेक्ट क्लाइंट्स को सेल करोगे सोशल मीडिया के थ्रू या अपने ग्रुप्स के थ्रू, या फिर आप इसको भी बेकरी के साथ कॉन्ट्रैक्ट करके ना वहाँ पर सप्लाई कर सकते हो। अब आपको गार्डनिंग का अगर थोड़ा बहुत शौक है तो आप ये जानते होंगे कि आजकल ना ऑर्गेनिक जो फ्रूट्स एंड वेजिटेबल्स है ना उसकी डिमांड धीरे धीरे बहुत बढ़ती जा रही है और हर कोई प्रेफर करता है कि उसको ना ऑर्गेनिक फ्रूट्स वेजिटेबल्स मिल जाएँ, चाहे उनको थोड़े से ज़्यादा भी पैसे देने पड़े। तो अगर आपको गार्डनिंग का शौक है तो आप घर में ही एक छोटा सा किचन गार्डन बना के या फिर टेरेस गार्डन बनाकर या फिर बड़े बड़े से गमले खरीद करना अपनी लॉबी में रखकर, बालकनी में रखकर ऑर्गेनिक फ्रूट्स या वेजिटेबल्स घर पे उगा सकते हो और फिर उनको आप सेल कर सकते हो। अगर आप थोड़ी बहुत मनी भी इन्वेस्ट करने के लिए रेडी हो तो आप जिस तरीके से हमने देखा ना बेबी सिटिंग होती है बड़े बड़े शहरों में, तो आप ये वाली सर्विस भी प्रोवाइड कर सकते हो। लेकिन इसके लिए आपको घर घर नहीं जाना और ना ही आपको बैठ के बच्चों को संभालना है। आप घर पे ही किसी रूम को किड्स के प्ले एरिया में कन्वर्ट कर सकते हो, कुछ एक्टिविटी वाली चीज़ें रखकर, कुछ स्विंग्स रख के, और आप बेबी सिटिंग के वहाँ पे सर्विस प्रोवाइड कर सकते हो कि अगर किसी को बहुत काम है, किसी का बच्चा छोटा है, वो दिन में कुछ देर के लिए वहाँ पर आपके पास भेजना चाहता है उस किड्स जोन में, उस प्ले एरिया में, तो वहाँ छोड़कर जा सकता है। इसके लिए आप पर आवर बेसिस पे भी चार्ज कर सकते हो और आप मंथली मेंबरशिप्स भी दे सकते हो। अगर आपको किसी भी चीज़ की बहुत अच्छी नॉलेज है ना तो आप टीचिंग से भी इनकम अर्न कर सकते हो। और टीचिंग का मतलब सिर्फ ये नहीं है कि घर बैठ के हमको ट्यूशन्स पढ़ानी है। टीचिंग के ना कई तरह के ऑप्शंस है, किसी भी तरह का स्किल जो है ना आप उसको सिखा सकते हो, घर पर सिखा सकते हो। अगर आपको घर पे नहीं सिखाना है तो आप उसको ऑनलाइन सिखा सकते हो जूम के थ्रू। अगर आपको लगता है कि आप खुद से आपको नहीं पता चलेगा कि कहाँ से मुझे स्टूडेंट्स मिले, तो बायजूस, वेदांतु, इस तरह के कई एजुकेशनल प्लेटफॉर्म्स हैं जो time to time part time teachers के लिए ना वैकेंसीज निकालते रहते हैं। तो आप ऐसी वेबसाइट्स को चेक करके अपना रिज्यूम जो है उनको सेंड कर सकते हो और वहाँ पर आप कोचिंग सर्विसेज प्रोवाइड कर सकते हो जिनके पास ऑलरेडी इतना स्टूडेंट बेस होता है। तो अगर आपको लगता है कि आप कोचिंग डेली डेली टाइम नहीं निकाल सकते हो कोचिंग के लिए, तो आपको जो भी स्किल है आपके पास, चाहे वो मेहंदी सिखाने का स्किल हो या किसी पर्टिकुलर एग्ज़ाम के प्रिपरेशन आप करवा सकते हो, लेकिन रोज़ टाइम नहीं निकाल सकते, तो कुछ टाइम निकाल करना उसको अच्छे से प्रिपेयर कर लो सब्जेक्ट मैटर जो भी आप सिखाना चाहते हो, चाहे वो स्किल है चाहे वो एकेडमिक से रिलेटेड है, और उसके ना कुछ एक वीडियोस रेडी करके आप एक कोर्स में उसको कन्वर्ट कर सकते हो। और बहुत सी ऐसी वेबसाइट्स हैं जहाँ पर कि आप जाकर उन कोर्सेज को सेल कर सकते हो, जैसे कि कोर्सेरा या यूडेमी। और एक एरिया जहाँ पे बहुत बड़ा स्कोप है ना घर से ही प्रोफेशनली एक्टिव होने का, वो है यूट्यूब। तो यूट्यूब के प्लेटफॉर्म को अगर हम यूज़ करना चाहते हैं अपने आप को प्रोफेशनली एक्टिव रखने के लिए, तो उसके बहुत सारे ऑप्शंस होते हैं। एक तो जैसे कि मैं हूँ, अपना चैनल क्रिएट करो और इस तरीके से जो भी आपको आता है उसको वीडियोस में बताना शुरू कर दो, सिखाना शुरू कर दो, या जो भी आप प्रोवाइड कर सकते हो कंटेंट वो क्रिएट करना शुरू कर दो और अपने वीडियोस अपलोड करना शुरू कर दो। इनकेस आपको लगता है कि मैं अभी फेस नहीं कर सकती कैमरा को, तो आप कैमरा को फेस किए बिना सिर्फ वॉइस ओवर करके वीडियोस अपलोड कर सकते हो। ऐसे बहुत से चैनल्स हैं जिनमें लेडीज़ जो हैं वो निटिंग कर रही होती हैं, कुकिंग कर रही होती हैं, उनके सिर्फ हैंड्स दिख रहे होते हैं। इस तरीके से भी आप चैनल स्टार्ट कर सकते हो।
अब अगर आपने चैनल नहीं स्टार्ट करना है तो आप क्या कर सकते हो, इतने सारे चैनल्स हैं और पता है क्या, सिर्फ यूट्यूब चैनल्स नहीं, इतनी सारी वेबसाइट्स भी हैं, सबके ऊपर कंटेंट आ रहा है और ज़रूरी नहीं होता कि हर कोई अपना जो कंटेंट है वो खुद प्रिपेयर कर रहा है। कई कंपनीज आजकल कंटेंट राइटर्स जो है वो हायर करती हैं ब्लॉग्स के लिए, वेबसाइट्स के लिए, यूट्यूब चैनल्स, वीडियोस के लिए या अपने एडवर्टाइजिंग कैंपेन के लिए। तो इनकेस अगर आपको लिखने का शौक है तो आप कंटेंट क्रिएटर बन सकते हो और अपनी सर्विसेज को प्रोवाइड कर सकते हो एज अ कंटेंट क्रिएटर। तो आपको क्या करना है कि मैंने जो भी वेबसाइट्स बताई थी वहाँ पर अपनी profile as a content creator upload करनी है और अपडेट करनी है। अगर आपको वीडियो एडिटिंग आती है तो आप वीडियो एडिटिंग की सर्विसेज प्रोवाइड कर सकते हो, आप कॉन्टैक्ट कर सकते हो सारे चैनल्स को वीडियो एडिटिंग के लिए। अगर आपकी इंग्लिश पे अच्छी कमांड है तो आप सब टाइटल्स के, इंग्लिश में सब टाइटल्स की जो सर्विसेज है वो प्रोवाइड कर सकते हो यूट्यूब चैनल्स को। अगर आपको फोटोशॉप की नॉलेज है तो आप थंबनेल्स क्रिएट करने की सर्विसेज प्रोवाइड कर सकते हो। तो उसके लिए करना क्या है कि एक तो अपनी प्रोफाइल जो है उसको विजिबल रखना है फाइवर पे और बाकी सारी जॉब पोर्टल्स पे। साथ ही साथ आपको क्या करना है कि जितने भी आपको यूट्यूब चैनल्स दिखते हैं ना, जहाँ पे लगता है कि आप सर्विसेज प्रोवाइड कर सकते हो, उनकी मेल आईडीज़ ढूंढनी है, लिस्ट बनानी है और रोज़ का काम ये करना है कि सबके ऊपर एक मेल ड्राफ्ट करके कॉमन सबको बारी बारी से उन मेल्स को भेजना है। धीरे धीरे आपके पास रिप्लाई भी आने शुरू होंगे और आपको असाइनमेंट्स भी मिलने शुरू हो जाएंगे। अब यूट्यूब के अलावा एक और इंडस्ट्री है जहाँ पे बहुत ज़्यादा स्कोप है, वो है ब्यूटी इंडस्ट्री। तो ब्यूटी इंडस्ट्री में क्या है कि पहले क्या होता था कि एक ब्यूटिशियन होती थी, उसी को थ्रेडिंग आती है, उसी को वैक्सिंग आती है, वही फेशियल करती है, वही मेकअप करती है, सब कुछ टोटली वही करती है। लेकिन आज क्या है, हर एक काम के ना एक्सपर्ट्स हैं और हम प्रेफर भी ये करते हैं कि हर काम के लिए ना एक एक्सपर्ट जो है उसका उसके पास जाए। मेकअप अगर करवाना है तो जो मतलब एक्सपर्ट सबसे अच्छा मेकअप आर्टिस्ट है उसके पास जाए, नेल एक्सटेंशंस करवानी है तो जो सबसे बेस्ट नेल आर्टिस्ट है उसके पास जाए। मतलब हर एक काम को ना आप कैटेगराइज कर दिया गया है और एक एक काम के जो प्रोफेशनल्स हैं जिन्होंने उसको मास्टर कर रखा है उनके पास हम जाना चाहते हैं। तो अगर आपको ब्यूटी इंडस्ट्री में इंटरेस्ट है ना तो आप कोई एक पर्टिकुलर सेगमेंट उठा के खुद को उसका एक्सपर्ट बना सकते हो। आप घर से उसकी सर्विसेज प्रोवाइड कर सकते हो। जैसे कि आपको लगता है मुझे फेशियल्स करने अच्छे लगते हैं, मुझे फेशियल्स करने अच्छे आते हैं, तो आप different different type of facials जो हैं उनकी सर्विसेज अपने घर से प्रोवाइड कर सकते हो। मेकअप आर्टिस्ट बन सकते हो घर से, नेल एक्सटेंशंस, नेल आर्ट जो है वो सीख कर घर से नेल आर्ट की सर्विसेज प्रोवाइड कर सकते हो, मेहंदी की सर्विसेज प्रोवाइड कर सकते हो, हेयर एक्सपर्ट बन सकते हो। किसी भी पर्टिकुलर एरिया की मास्टरी करके ना आप घर बैठे उसके एक्सपर्ट बन सकते हो। अगर आपको फोटोग्राफी का शौक है और आप बहुत अच्छी अच्छी नेचर की, नेचुरल सीनरीज के, नेचुरल जो फोटोग्राफ्स होती हैं वो क्लिक करते हो, तो आप उनको प्रोफेशनली क्लिक करना स्टार्ट करके वीडियोस, थोड़े से स्टिल्स जो है उनको प्रोफेशनली क्लिक करना स्टार्ट करके ना शटर स्टॉक या इस तरह की और बहुत सी वेबसाइट्स होती हैं वहाँ पर जाके आप इनको सेल कर सकते हो। आप देखते हो ना जैसे यूट्यूब वीडियोस होते हैं, कई वीडियोस ऐसे होते हैं कि जिनमें एक के बाद एक जो है पिक्चर्स चलती जा रही हैं बस, या मोशन पिक्चर्स चल रही हैं, थोड़े थोड़े से जो है कोई हंस रहा है, कोई बैठा है, इस तरह के जो वीडियो के छोटे छोटे क्लिप्स चलते जा रहे हैं, पीछे वॉइस ओवर होता जा रहा है। तो वो ना उन्होंने बाय किए होते हैं ऐसी ही वेबसाइट से जो कि सेल करती हैं इमेजेस और वीडियोस को। तो आप प्रोफेशनली अच्छे से इमेजेस और वीडियोस कैसे क्लिक करनी है, कैसे बनानी है, वो सीख कर ऐसी वेबसाइट्स पे सेल कर सकते हो और वहाँ से भी अर्निंग स्टार्ट कर सकते हो। अगर आपको लगता है कि आपकी आवाज़ बहुत अच्छी है, आप बहुत अच्छा बोल सकते हो, तो आप घर बैठे ही वॉइस ओवर आर्टिस्ट का भी काम कर सकते हो। वॉइस ओवर आर्टिस्ट भी बहुत सारी एड कैंपेन्स के लिए भी चाहिए होते हैं और कई चैनल्स ना यूट्यूब वीडियोस के लिए भी वॉइस ओवर आर्टिस्ट हायर करते हैं। तो उसके लिए भी आपको अपनी प्रोफाइल क्रिएट करनी है और इस तरीके के चैनल्स को कॉन्टैक्ट करना है। और इन सब के साथ साथ जो बहुत ज़रूरी है वो है पेशेंस। आपको जब तक आपको अपने पसंद का काम नहीं मिलता ना, तब तक खुद को अपग्रेड करते रहना है, अपने आप को लेवल अप करते रहना है और अपने ऊपर पूरा भरोसा रखना है, क्योंकि मंजिल मिले ना मिले मुकद्दर की बात है, मगर हम कोशिश भी ना करें ये तो गलत बात है। तो कोशिश जो है ना करते रहो, हो सकता है कि वहाँ ना पहुँचो जो आप सोच रहे हो, लेकिन वहाँ ज़रूर पहुँचोगे जो जगह आपके लिए बिल्कुल सही है। अगर वीडियो पसंद आया है तो लाइक ज़रूर करना और कौन से टॉपिक्स पे आपको वीडियोस चाहिए कमेंट करके मुझे ज़रूर बताना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, till then stay blessed, stay smiling, नमस्ते।